Hello guys, welcome back to my channel. So guys, RBI office attendance की जो पोस्ट आई है उसकी Form भरने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर से देखना। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कौन से State से Form भरना चाहिए, क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको अभी ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप अभी ध्यान नहीं रखोगे तो आगे आपको लोकल लैंग्वेज टेस्ट में दिक्कत आ सकती है। तो इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ समझ में आए, और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना गाइज। आप में से जो लोग भी आरबीआई असिस्टेंट या एसबीआई क्लर्क पीओ किसी की भी तैयारी कर रहे हो तो उसके मास्टर कोर्स के लिंक आपको मेरे ऐप पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। मास्टर कोर्स में आपको कंप्लीट कोर्स कराया जाता है, प्री से लेकर मेन तक का कोर्स आपको यहाँ पर कराया जाता है, जो कि सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। तो नीचे आपका इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। अब हम बात करते हैं जो आरबीआई की तरफ से न्यू नोटिफिकेशन आउट हुई है उसके बारे में। गाइस, Form फिल करते टाइम आपका State बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है, मैटर करता है कि आप कौन से State से भरते हो Form, यानी कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आप किसी भी State से Form भर देते हो जिसकी लोकल लैंग्वेज आपको नहीं आती है तो आगे आपको दिक्कत आएगी। तो सबसे पहले यही जानते हैं कि किसका क्या लोकल लैंग्वेज। गाइज, मान लो कि आप किसी भी State से Form भर देते हो और आपको उसका लोकल लैंग्वेज नहीं पता है तो आप एलपीटी को क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। अब एलपीटी में होता क्या है ये समझ लो। देखो, एलपीटी में आपको यहाँ पर क्या-क्या आना चाहिए। जिस भी State से आप Form भर रहे हो उसकी यहाँ पर लोकल लैंग्वेज आपको समझ में आना चाहिए, लिखना आना चाहिए, पढ़ना आना चाहिए और बोलना आना चाहिए, तब जाकर आप उस, मान लो State की एलपीटी क्लियर कर पाओगे। जैसे कि अहमदाबाद से आप Form भर रहे हो तो वहाँ पर क्या होगा कि वहाँ का क्या लैंग्वेज है, वहाँ पर देख सकते हो गुजराती लैंग्वेज है, तो गुजराती लैंग्वेज आपको आना चाहिए, नहीं तो आप एलपीटी को क्लियर नहीं कर पाओगे। ठीक है, क्या क्या आना चाहिए, पढ़ना आना चाहिए, लिखना आना चाहिए, समझ में आना चाहिए, बोलना आना चाहिए। ठीक है, तो इतना चीज़ अगर आपको आएगा तभी आप उस State से Form फिल कर रहे हो, अदरवाइज़ आपको दिक्कत हो जाएगी। आगे हम देखें तो बेंगलोर की यहाँ पर लोकल लैंग्वेज मेंशन है। अब देखो यहाँ पर भोपाल की हिंदी है, हिंदी सबको आती है तो यहाँ से सब लोग भर सकते हैं, क्योंकि हिंदी तो यहाँ पर नॉर्मली सबको आती होगी। अब हम बात करें भुवनेश्वर की तो यहाँ पर उड़िया लैंग्वेज है, ये देख लेना आप। बाकी आप चंडीगढ़ की बात करें तो यहाँ पर पंजाबी और हिंदी दोनों में से कोई एक लैंग्वेज आता है तो बिल्कुल आप यहाँ पर Form भर सकते हो। अब गुवाहाटी में क्या-क्या लैंग्वेज यहाँ पर चलेगा, देखो आसामी चलेगा, बंगाली चलेगा, ठीक है, यहाँ पर लैंग्वेज मेंशन है। उसके बाद हम बात करें तो हैदराबाद में देखो यहाँ पर तेलुगु चलेगा, ठीक है, अगर आपको तेलुगु आती है तो ही आप यहाँ से Form भरना। जयपुर में हिंदी चल जाएगा तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। जम्मू भी हिंदी आपका यहाँ पर अगर आता है तो अब यहाँ पर Form भर सकते हो। लखनऊ और कानपुर की बात करें, यहाँ पर भी हिंदी है। अगर हम बात करें कोलकाता की तो यहाँ पर अगर आपको नेपाली नहीं आता है या बंगाली नहीं आता है तो आप यहाँ से Form नहीं भरना, क्योंकि आप एलपीटी यहाँ पर क्लियर नहीं कर पाओगे।
आगे देखो मुंबई की बात करें तो यहाँ पर मराठी आनी चाहिए, ठीक है। मराठी अगर आपको आती है तो बिल्कुल आप फॉर्म भर सकते हो। नागपुर में अगर आपको मराठी नहीं भी आती, हिंदी आती है तो हिंदी बोलकर आप यहाँ पर काम चला सकते हो। ये सबका यहाँ पर लोकल लैंग्वेज में मेंशन है। दिल्ली की बात करें तो यहाँ पर हिंदी आनी चाहिए। पटना की बात करें, हिंदी आती है चलेगी, मैथिली नहीं भी आती तो भी चलेगी, ठीक है। ऐसे करके आपका यहाँ पर लैंग्वेज मेंशन है। ये आपका रिक्रूटिंग ऑफिस का यहाँ पर नाम दिया गया है और इधर आपका मेंशन कर दिया गया ऑफिस को। अब हम बात करें यहाँ पर तो देखो जिस भी आप रिक्रूटिंग ऑफिस से यानी कि जिस भी State से भर्ती हो उसका लैंग्वेज यहाँ पर आना इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैंने आपको अभी समझाया है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना फॉर्म भरते टाइम। बाकी आपका यहाँ पर टेस्ट सेंटर कहाँ कहाँ है वो आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। आंध्र प्रदेश में कहाँ है, हैदराबाद यहाँ पर दिया गया है। बाकी आप देख सकते हो असम में गुवाहाटी में कहाँ पर सेंटर पड़ता है, सभी कुछ यहाँ पर मेंशन है। सेंटर के बारे में यहाँ पर कंप्लीट डिटेल है, इस चीज़ को आप देख कर ही फॉर्म फिल करना, ठीक है। आगे भी यहाँ पर देख सकते हो और भी सेंटर के यहाँ पर नाम दिए गए हैं। पटना में भी इसका सेंटर रहेगा और आपका यहाँ पर तमिलनाडु, सिक्किम, इन सभी जगह पर सेंटर रहने वाला है, ठीक है। तो आप सेंटर की लिस्ट देख सकते हो। अब हम बात करते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न है यहाँ पे। क्वालिफिकेशन में चीज़ों को समझो यहाँ पर क्या है। देखो क्वालिफिकेशन में क्या है कि अगर आप टेंथ पास हो तो आप बिल्कुल इस फॉर्म को भर सकते हो। और यहाँ पर क्या है कि अंडर ग्रेजुएट भर सकते हैं, ग्रेजुएशन वाले नहीं भर सकते हैं। देखो यहाँ पर मेंशन है the candidate should be an an under graduate as on, अगर आप इतने तक, ठीक है, एक दो दो हज़ार इक्कीस तक अगर आप अंडर ग्रेजुएट हो, यानी कि आपका रिजल्ट इस डेट तक नहीं आया है, तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हो। एक चीज़ और ध्यान में रखना, बहुत सारे लोग पूछ लेंगे सर क्या ट्वेल्थ पास यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, तो बिल्कुल भर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट बोला गया है, ये नहीं बोला गया कि टेंथ पास से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट बोला गया है तो टेंथ। और यहाँ पर देखो ट्वेल्थ पास वाले जब फॉर्म भरेंगे तो उनका जो सिलेक्शन होगा वो टेंथ के बेसिस पे ही होगा, ऐसा नहीं कि ट्वेल्थ के बेसिस पे लिया जाएगा, यहाँ पर टेंथ के बेसिस पे ही होगा, तो आपका टेंथ का मार्क्स ही यहाँ पर कंसिडर करा जाएगा। जिन लोगों ने ट्वेल्थ करा है वो भर सकते हैं क्योंकि वो अंडर ग्रेजुएट में ही आते हैं। तो आप ये डेट को देख लेना। I hope कि आपको यहाँ पर जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो गया होगा। देखो यहाँ पर जैसे कि मैंने State के बारे में बताया था तो क्या क्या आना चाहिए, reading, writing, speaking and understanding the language, ये चीज़ आना चाहिए तभी आप उस State से Form भरना, क्योंकि एलपीटी आपका क्लियर तभी हो पाएगा। और हम बात कर ले एग्ज़ाम लैंग्वेज की, तो आपका हिंदी और इंग्लिश में रहेगा, बस इंग्लिश को छोड़ के आपका हिंदी और इंग्लिश में आपका एग्ज़ाम रहेगा। माइनस मार्किंग के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि वन बाई फोर्थ आपका यहाँ पर माइनस मार्किंग भी रहने वाला है। बाकी आपको फॉर्म फिल कर, कैसे करना है तो आप ऑफिशियल साइट पे जाना, वहाँ पर आपको यहाँ अप्लाई का ऑप्शन दिख जाएगा, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। ऑनलाइन अप्लाई करने का मूड है और आपका यहाँ पर लास्ट डेट पंद्रह मार्च है, आज से आपका फॉर्म फिलअप स्टार्ट हुआ है। फ़ोटो की साइज़ की बात करें तो यहाँ पर फ़ोटो के बारे में भी मेंशन है कि आपका फ़ोटो का साइज़ क्या रहना चाहिए। इधर आप अगर देखोगे तो यहाँ पर कंप्लीट गाइडलाइंस दिया गया है। देखो फोटो इमेज का साइज़ यहाँ पर मेंशन किया है, इमेज क्या है, forty centimetre into three point five centimetre ये यहाँ पर मेंशन है। बाकी आपका जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए, ये सब कुछ यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है।
जो यहाँ पर नॉर्मल चीज़ रहता है वही यहाँ पर मेंशन किया गया है। हम फोटो की साइज़ की बात करें तो आपका साइज़ यहाँ पर 20 के बी से लेकर यानी कि मिनिमम 20 के बी होना चाहिए या 25 के बी से ज़्यादा का यहाँ पर आपका फ़ोटो नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीज़ नॉर्मल चीज़ है, आप यहाँ पर देख सकते हो। सिग्नेचर कितना का चाहिए, 10 के बी से लेकर 20 के बी के बीच में आपका सिग्नेचर होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड कर पाओगे, ठीक है। बाकी सारे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए ये सभी यहाँ पर मेंशन, आप एक बार नोटिफिकेशन पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। बस स्टेट को लेकर यहाँ पर बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन आ रहा था, इसलिए मैंने ये डाउट्स को क्लियर करा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। अभी तक आपने सिलेबस नहीं देखा है आरबीआई का, ऑफिस अटेंडेंट्स का, तो जाकर मेरे चैनल पर देखो, अपलोडेड है। ऑल्सो मैं यहाँ पर ट्राई करूँगा कि आई बटन में आपको लिंक दे दूँ। तो गाइज़ मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.